दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन फर्स्ट। क्वेश्चन फर्स्ट है, निम्न रैखिक समीकरण युग्म को pratisthapan Vidhi से हल कीजिए। तो ये हमारी समीकरण है, इसे pratisthapan Vidhi से हल करना है। तो चलिए करते हैं। सबसे पहले हम x का मान निकालेंगे समीकरण वन से। तो लेंगे हम समीकरण एक से। समीकरण एक क्या है हमारी, x plus y equal to fourteen, ये है। तो x का मान निकालेंगे, x equal to हो जाएगा फोर्टीन माइनस वाई। अब हम रखते हैं x का मान, तो x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में इसका मान रखते हैं। चाहे आप समीकरण दो में रखें चाहे एक में रखें, किसी में भी आप x का मान या y का मान निकलता है आपका तो रख सकते हैं। तो हम समीकरण दो में रखेंगे। समीकरण दो है हमारी x minus y equal to four, तो x की जगह हम रख देंगे fourteen minus y minus y equal to four, ये हो गया। तो हमारा हो जाएगा फोर्टीन इधर गया तो ये y माइनस वाई और माइनस वाई हो गया हमारा माइनस टू वाई, ये हो गया हमारा माइनस टू वाई, क्योंकि माइनस माइनस होता है प्लस, पर साइन जो हमारा आता है माइनस का ही आता है। और हमारा इधर हो गया four minus fourteen minus two y equal to minus ten, ये हो गया। तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा और टू से ये फाइव बार कैंसिल हो जाएगा, ये हो गया। तो हमारा आ गया y इक्वल टू फाइव। अब इसका मान हम समीकरण किसी में भी, कोई सी भी समीकरण में इसका मान रख सकते हैं। तो हम रखते हैं y का मान समीकरण एक में रखने पर, ये हो गया। अब हमने इसे समीकरण एक में इसका y का मान रखते हैं। समीकरण एक है हमारी X plus y equal to fourteen, समीकरण एक हमारी ये है, तो हो जाएगा x प्लस वाई का मान हमारा कितना था फाइव इक्वल टू फोर्टीन, ये हो गया। तो x equal to fourteen minus five, तो x equal to fourteen में से फाइव गया तो हमारा आया नाइन। ये आ चुके हैं हमारे, y का मान हमारा आया है फाइव और x का मान आया है हमारा नाइन। इस प्रकार से हम pratisthapan Vidhi से समीकरण सॉल्व करते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।